वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का CCC WiFi चैनल पर। आप सभी के लिए क्लास रेडी है और आज के इस क्लास में 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस करेंगे जो आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो सभी साथी क्लास को लास्ट तक जरूर देखें और जिनका भी एग्जाम है आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद करता हूं कि आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा होगा। तो जो भी साथी लाइव आ चुके हैं आप लोग एक बार शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन कर सकें। और जो भी साथी चैनल पर नए हों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी को मिलते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर पूछा है, इंटरनेट के द्वारा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रयोग होता है, HTTP, टेलनेट, UTP या FTP। तो इंटरनेट के द्वारा कौन सा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रयोग होता है? ध्यान रहे ऑप्शन ए हो जाएगा HTTP, जिसे कहते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक है, तो पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है URI का पूर्ण अर्थ क्या होता है, फुल फॉर्म आपको आंसर करना है URI का। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा uniform resource identifier, option number एक करेक्ट होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछा है QR कोड का अर्थ है, मीन्स QR कोड का फुल फॉर्म क्या होता है, quick result, quick response, quick restore या फिर नन ऑफ दीज. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर करना है QR कोड का पूरा मतलब क्या होता है। तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, क्विक रिस्पांस होता है QR कोड का फुल फॉर्म। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछा है भाषा के उपयोग से वेब पेज बनाए जा सकते हैं, डैश भाषा के उपयोग से वेब पेज बनाए जा सकते हैं, HTML, WWW, web browser या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए HTML, है ना, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के प्रयोग से या उपयोग से वेब पेज बनाए जा सकते हैं। ठीक है, और अगला प्रश्न पूछा है sir Timothy John Tim Berners Lee WWW के जनक हैं, ट्रू है कि फॉल्स? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा, यहाँ पर भी ट्रू हो जाएगा ये क्वेश्चन। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है कैल्क स्प्रेडशीट में इक्वल मोड 14, 15 का मान होगा, तो कैल्क स्प्रेडशीट में अगर आप ये फार्मूला लगाते हैं इसका मान कितना होगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, 14 होगा। ठीक है, और अगला प्रश्न आपसे पूछा है जीमेल अटैचमेंट में अधिकतम फाइल साइज वन जीबी होता है, ट्रू है कि फॉल्स?
तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, ये फॉल्स हो जाएगा। जीमेल अटैचमेंट में जो अधिकतम फाइल साइज होता है वो 25 एमबी का होता है, ठीक है, ध्यान रहे। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है, आठ बिट के समूह को कहते हैं वाइट वर्ड रिकॉर्ड निबल। तो आठ बिट के समूह को क्या कहते हैं? सही आंसर आपका आपका क्या होगा? तो एक बाइट कहते हैं, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा, आठ बिट बराबर एक बाइट होता है, ठीक है। और अगला प्रश्न क्या है, सी आर डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है? सी आर डब्ल्यू का पूरा नाम क्या होगा? और यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, कंटिन्यूअस वेव रेडार होता है सी आर डब्ल्यू का फुल फॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, लिब्रे ऑफिस में रूलर का शॉर्टकट है। लिब्रे ऑफिस में रूलर के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, ये आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर टेन में। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट आर, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट आर होता है रूलर का शॉर्टकट की। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, न्यू स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? अगर आप एक नई स्लाइड इंसर्ट करना चाहते हैं प्रेजेंटेशन में तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की होगी? तो सही जवाब ऑप्शन बी कंट्रोल एम, ठीक है, कंट्रोल एम से आप एक नई स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा है, ट्विस्टेड पेयर नेटवर्क केबल कौन सा आरजे कंडक्टर प्रयोग करता है? तो राइट आंसर क्या होगा? RJ forty five, option number D आपका राइट होगा, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है, थ्री डी का क्या मतलब होता है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, थ्री डायमेंशंस, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है, कैश मेमोरी कहाँ स्थित होता है? फाइल सर्वर पर, सीपीयू, मॉनिटर, स्कैनर। तो कैश मेमोरी कहाँ स्थित होता है आपको आंसर करना है। सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, सीपीयू। और नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, वेब डिजाइनिंग में प्रयुक्त होने वाली सबसे आम भाषा कौन सी है? सी, सी प्लस प्लस, पीएचपी या फिर एच टी एम एल। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 का क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एच टी एम एल, ठीक है। और अगला प्रश्न पूछा है, सेल का कंटेंट किस कुंजी के प्रयोग से एडिट किया जा सकता है? सेल का कंटेंट किस कुंजी के प्रयोग से एडिट कर सकते हैं? एफ वन, एफ टू, एफ थ्री या इनमें से कोई नहीं।
तो राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी होगा F2। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है निम्न में रैम को दर्शाता है, D RAM, S RAM, B RAM या ऑल ऑफ दीज। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 17 का? यहाँ पर आपका ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, इस सभी ऑप्शन करेक्ट हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा है चयनित सेल सीमा के निचले दाएं कोने में एक छोटा काला वर्ग किस रूप में जाना जाता है? चयनित सेल, जब आप सेल को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, तब निचले दाएं कोने पर आपने देखा होगा एक छोटा काला सा वर्ग दिखाई देता है, है ना, प्लस का साइन ऐसा दिखता है आपको, उसे किस नाम से जानते हैं? तो उसे कहते हैं fill handle, option C correct होगा, है ना, जिससे आप नीचे के लिए ड्रैग कर देते हैं तो उसे हम कहते हैं फिल हैंडल, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा है IPv4 कितने बिट का होता है? तो ध्यान रहे यहाँ पर आपका ऑप्शन ए होगा 32। और नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है ब्लूटूथ नेटवर्क है, पैन, बैन, लैन, मैन, इसमें से किस प्रकार का ब्लूटूथ नेटवर्क है? सही जवाब आपको करना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ही होगा पैन, यानी कि personal area network. Next question में पूछा है किसी भी पैराग्राफ को जस्टिफाई करने की शॉर्टकट की है। आप किसी भी पैराग्राफ को जस्टिफाई कर सकते हैं किस शॉर्टकट की के माध्यम से? तो फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट आंसर है कंट्रोल जे, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है कैल्क प्रोग्राम में अधिकतम वर्कशीटों की संख्या है। कैल्क में अधिकतम वर्कशीटें कितनी होती हैं? यहाँ पर आपको राइट आंसर करना है 22 का। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, कैल्क प्रोग्राम में अधिकतम वर्कशीटों की संख्या कितनी होती है? 10,000 होती है। और अगर आपसे पूछते हैं कि कैल्क प्रोग्राम में बाय डिफॉल्ट वर्कशीटों की संख्या कितनी होती है तो केवल एक होती है, ध्यान रहे। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है AEPS में P का अर्थ है, तो AEPS में P का मतलब पूछा है पेमेंट, पार्टी, पब्लिक या पर्सनल। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा payment, Aadhaar enabled payment system होता है AEPS का फुल फॉर्म। और अगला प्रश्न पूछा है नेफ्ट यानी कि NEFT को मैनेज कौन करता है? RBI, SBI, VOI या नन ऑफ दीज। तो फर्स्ट ऑप्शन सही होगा RBI यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है स्टार्ट मेनू को खोलने की शॉर्टकट की है, window logo, window logo plus at the rate का symbol, window logo plus M, window logo plus F, इसमें से कौन सी शॉर्टकट की है स्टार्ट मेनू को ओपन करने की?
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा विंडो लोगो। विंडो लोगो की आप प्रेस करेंगे तो स्टार्ट मेनू ओपन हो जाएगा और इसी के साथ साथ आप कंट्रोल के साथ में स्केप भी दबा सकते हैं। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ में स्केप दबाते हैं तब भी आपका स्टार्ट मेनू ओपन हो जाता है, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा है, एच टी टी पी का प्रयोग किया जाता है वर्कबुक द्वारा, सर्वर द्वारा, वर्कशीट द्वारा या वेब पेज द्वारा। 26 में राइट आंसर क्या होगा? तो एच टी टी पी का प्रयोग वेब पेज के द्वारा किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, यह एड्रेस प्रतिदिन नहीं बदलता, static IP address, dynamic IP address, unique IP address या फिर इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा option A, static IP address. Okay, अगला प्रश्न आपसे पूछा है, राइटर प्रोग्राम में नया टेम्पलेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की है। आप राइटर प्रोग्राम में एक नया टेम्पलेट किस शॉर्टकट की के माध्यम से इंसर्ट कर सकते हैं? तो कंट्रोल शिफ्ट और एन, यानी कि पहला ऑप्शन आपका राइट होगा। सॉरी, यहाँ पर शिफ्ट की स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक है, S H I F T होना चाहिए था, बट यही ऑप्शन आपका राइट है, ध्यान रहे, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट और एन होता है राइटर प्रोग्राम में एक नया टेम्पलेट इंसर्ट करने की, बट बाय मिस्टेक यहाँ पर थोड़ा स्पेलिंग में एरर हो गया। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम में कुल कितने मेनू होते हैं? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में कुल मेनू की संख्या होती है 11, ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है I M E I number कितने डिजिट का होता है? तो I M E I number कितने डिजिट का होता है आपको आंसर करना है। राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन सही होगा 15, ठीक है, 15 डिजिट का होता है I M E I number. और आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ कि सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी उसको लाइक करें, शेयर करें और जो भी साथी चैनल पर नए हों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन करें ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी को मिलता रहे। और जिनका भी कल एग्जाम है आप सभी को best of luck, thank you, धन्यवाद।